हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल में। आज मैं इस latest gold jhumka को मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ बना के, तो अंत तक देखते रहना। पहले मैं गोल्ड मेल्टिंग कर लिया, यह है बाईस कैरेट का काम। उसके बाद मुझे कुछ तार खींच लेना है, देख लीजिए क्या क्या तार खींचना है, मैं लिख दिया। और उसके बाद इस तार से बना लेना है आपको कुछ रिंग, यानी कि इसको बोला जाता है बिंदी। ओके, बिंदी बना लेना है। तो उसके बाद मुझे इस बिंदी को काट लेना है, काट के गोल कर लेना है, यानी कि अच्छे से राउंड कर लेना है। ओके दोस्तों, तो देख लीजिए कैसे राउंड किया जाता है बिंदी, ज़्यादा टाइम नहीं लगता, शॉर्टकट है ये काम। तो दोस्तों ऐसे ही किया जाता है। इस सब को मैं अब कर लूँगा और कर भी लिया। ओके, अभी क्या करना है, अभी मुझे Black wax यानी कि काला मोम जो गोला सोना का काम में लगता है उस उसको मैं ले लिया और उसमें इसको सजा दूंगा कुछ इस तरह से, यानी कि इस डिज़ाइंस का होगा ये। आप लोगों को, आप लोग देख लीजिए कुछ कैसा होगा ये काम, देख सकते हैं आप लोग। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है देवाशीष। अगर अभी तक मेरा Instagram पे आप फॉलो नहीं किए तो जाके फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि उसमें आपका क्या फ़ायदा होगा, आपका कोई भी दिक्कत आए काम में तो आप वहाँ क्वेश्चन कर सकते हैं मुझसे, यानी कि उधर बात कर सकते हैं मुझसे, और मैं उधर सभी का जवाब दूंगा, क्योंकि यहाँ सब कमेंट का मैं जवाब नहीं दे पाता। लेकिन दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग ज़रूर से एक कमेंट और लाइक शेयर ज़रूर कर देना, और मेरा चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। इससे क्या होगा, मेरा चैनल का जो नोटिफिकेशन है वो ऑन हो जाएगा, उससे मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आप जल्दी से जल्दी देख पाएंगे उस वीडियो को जो मैं अपलोड किया। तो दोस्तों अभी देख लीजिए सोल्डरिंग भी कर लिया और प्लास्टर से भी उठा लिया। उठाने के बाद ये है इक्कीस गेज का तार, इसको कुछ माप से, एक माप से कर लेना है गोल, ठीक है, काट के गोल बना लेना है।
देख सकते हैं अभी, अभी ये 27 गेज का तार से मुझे हार्ट शेप का यानी कि लव शेप का एक फ्रेम बनाना है। इस फ्रेम को आर्ट बनाना है तो मैं एक फ्रेम को बना के दिखाने वाला हूँ। ओके, देख सकते हैं हो गया। इस तरह का आर्ट बना लेना है और बनाने के बाद इस आर्ट फ्रेम को मैं सोल्डरिंग कर लूँगा पात में। देख लीजिए पात में सोल्डरिंग करके काट भी लिया। अभी इसको बैंड करना है दोस्तों, इस तरह से थोड़ा सा बैंड करना है। बैंड करने के बाद दोस्तों फिर से ये Black wax का ही कमाल है, इसमें ही अब सजाना पड़ेगा। ठीक है, सजाने के लिए दोस्तों और थोड़ा सा इसके ऊपर मोम ओवेल दे देना है, थोड़ा सा ऊंचा कर देना है, क्योंकि वो जो, अ, थोड़ा सा बैंड किया था नहीं तो बैठेगा नहीं अच्छे से। ओके, कुछ इस तरह से बैठा देना है। दोस्तों अभी जो हार्ट शेप का मैं फ्रेम बनाया था उसको कुछ इस तरह से झुमका टाइप का कर लेना है। ओके, इसको बोला जाता है मिनी झुमका। ये अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा डिमांड है इस झुमके का, बहुत ज़्यादा डिमांड है, बहुत ही लोग पसंद करते हैं, बहुत ही वुमेन्स इसको पसंद करते हैं, पहनना चाहते हैं इसको। आपको भी पसंद आए तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आप कोलकाता का है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं हमसे। तो अभी ऊपर का जो टॉप पीस होगा यानी कि इसको पासा बोला जाता है, पासा को मैं सजा लिया और प्लास्टर ऑफ पेरिस उसके बाद दे देना है। प्लास्टर ऑफ पेरिस अभी करना है सोल्डरिंग। ये है 22 कैरेट का काम और 22 कैरेट का केडीएम से इसको सोल्डरिंग करना पड़ेगा। अभी आपको 22 कैरेट का केडीएम बनाना नहीं आता तो ऊपर आई बटन में जाके आप चेक भी कर सकते हैं कि कैसे किया जाता है गोल्ड 22 कैरेट का गोल्ड केडीएम मेल्टिंग। ओके, तो सोल्डरिंग करने के बाद इसको मैं प्लास्टर से उठा लूँगा और फिटिंग कर दूँगा। फिटिंग यानी कि इसके ऊपर रिंग से अच्छे से सभी जो अलग-अलग से मैं बनाया, देख जी, देख लीजिए, मिडिल पीस, नीचे का पीस, ऊपर का पीस, सभी को अलग-अलग से बनाया, लेकिन उसको एक साथ कर लेना है, उसको बोला था, बोल, बोलते हैं फिटिंग। ओके, उसको मैं कर लूँगा सोल्डरिंग के बाद, प्लास्टर के, प्लास्टर से हटाने के बाद। ओके, तो दोस्तों, तो दोस्तों शुभ দুর্গা পূজা। আমার তরফ থেকে আমার সকল পরিবারের সদস্যকে আমি আন্তরিক শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন জানাচ্ছি, কারণ এই পূজা বাঙালির এক গর্ব, এক টান, যেই টানে ছুটে যায় বাঙালিরা বারবার। दोस्तों इस बंगाली लैंग्वेज में इसको मैं बोला, इसलिए सॉरी, क्योंकि ये बंगाली का सबसे बड़ा उत्सव है, यानी कि सबसे बड़ा पूजा है। आप लोग एंजॉय कर सकते हैं इसको, लेकिन इस साल नहीं, इस साल ज़्यादा नहीं। आप बाहर से भी आ सकते हैं बंगाल में दुर्गा पूजा देखने के लिए। तो दोस्तों दुर्गा पूजा आप लोग एंजॉय कीजिए। तो दोस्तों अभी इसको फिटिंग कर लूँगा। ओके, देख लीजिए फिटिंग ऐसे कर दूँगा। अभी फिटिंग कर लिया, एसिड में सब कर लेना है मुझे इसको। देख सकते हैं एसिड में भी साफ कर लिया और बहुत ही खूबसूरत और अच्छा लग रहा है, आप लोग देख सकते हैं इसको। अभी कटिंग और पॉलिशिंग के बाद देख ली, देख लीजिए महक रहा है। अगर कोई भी लेडीज़ इसको पहनेगा तो बहुत ही खूबसूरत लगेगा उसको, मैं बहुत ही खूबसूरत लगेगा उसका कान, क्योंकि ये जो jhumkaa है बहुत ही खूबसूरत है। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं और latest वीडियो लेके, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।